नमस्कार भाई और बहनों। सात सितंबर इंडिया में दो फेस्टिवल थे। एक है जन्माष्टमी और दूसरा है जवान। जी हाँ दोस्तों, जवान एक फ़िल्म नहीं, एक फेस्टिवल की तरह मनाया जा रहा है इंडिया में। ये मूवी पूरे हिंदुस्तान को इकट्ठा कर लिया है। नॉर्थ से साउथ तक, ईस्ट से वेस्ट तक, हर जगह सिर्फ़ एक ही नाम गूंज रहा है, जवान। हम भी ये फेस्टिवल मनाने कल मूवी थिएटर में गए और मैं आज इस फ़िल्म का रिव्यू और Box Office Collection के बारे में आप सबको बताऊँगा। जवान एक आदमी के बारे में है और वो है एस आर के। फ़िल्म में एक डायलॉग है, बुढ़ा होगा तेरा बाप। सीरियसली, सत्तावन साल के उम्र में भाई साहब ने जो एक्शन और डांस दिखाया है, उसको हम अंग्रेज़ी में सिर्फ़ माइंड ब्लोइंग ही कह सकते हैं। उनके एक्टिंग के बारे में तो कभी कोई सवाल उठा ही नहीं पा सकता। पूरे फ़िल्म में आप उनसे एक नज़र भी नहीं हटा सकते। वो जब जब एंट्री लिए हैं, तब तब पूरा थिएटर स्टेडियम बन गया था। बाप और बेटा, मतलब विक्रम राठौर और आज़ाद के रोल में he is equally good. In fact बाप के रोल में उन्होंने ये साबित कर दिया कि वो सबके बाप हैं। ये बॉयकॉट और ट्रोल गैंग अभी सोशल मीडिया में मुझे दिख नहीं रहे हैं। बोलते हैं ना, मुँह से नहीं, अपने काम से जवाब दो। एस आर के ने वही किया है। कहानी के बारे में मैं कुछ नहीं बताऊँगा क्योंकि मैं स्पॉयलर्स नहीं देना चाहता। सिर्फ यही बताऊँगा कि ये एक रिवेंज ड्रामा है with a lot of twists. Performances में एस आर के के बाद जो आते हैं वो है विजय सेतुपति। उन्होंने जो विलेन का रोल प्ले किया है, मुझे नहीं लगता कोई और इतनी अच्छी से ये रोल प्ले कर पाते। एस आर के और उनका dual is simply fantastic. Film में सारी औरतों ने वेरी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। Nayanthara से लेके Deepika Padukone तक, प्रियमणि से सानिया मल्होत्रा तक, सभी ने अपने रोल्स बहुत खूब निभाया है। इनफैक्ट जो बच्ची Nayanthara की बेटी है फिल्म में, उसने भी कमाल की अदाकारी दिखाया है। फिल्म का एक बहुत स्ट्रॉन्ग पॉइंट है बैकग्राउंड स्कोर। वो मूवी को एक अलग लेवल पे एलिवेट कर देता है। अनिरुद्ध भाई ने बहुत ही अच्छा काम किया है। ऐसा मास फिल्म शायद एटली साहब ही हमको दे सकते हैं। एस आर के का ये नेवर सीन बिफोर अवतार जो उन्होंने प्रेजेंट किया, ये करके उन्होंने साबित कर दिया कि क्यों साउथ इंडियन मूवीज इतने सक्सेसफुल होते हैं। हिंदी मूवी वालों, कुछ सीखो साउथ के डायरेक्टर से। ओवरऑल मैं इस मूवी को पाँच में से चार दूँगा। पर्सनली मुझे फिल्म का फर्स्ट हाफ सेकेंड हाफ से बेटर लगा, इसलिए एक मार्क्स कम दिया। और हाँ, गाने थोड़ा अच्छे हो सकते थे, इसलिए वो एक मार्क्स पे ये वाला सेटल कर दिया मैंने।
अब बात करते हैं इस मूवी के बॉक्स ऑफिस परफॉर्मेंस के बारे में। इस फिल्म ने पहले दिन ही सब लैंग्वेजेस को मिला के इंडिया में 75 करोड़ का कलेक्शन किया और वर्ल्ड वाइड में ग्रॉस कलेक्शन रहा 130 करोड़। तीन दिन मिला के पूरे वर्ल्ड का ग्रॉस कलेक्शन 386 करोड़ से भी ज़्यादा है। इस फिल्म का आज का सेल्स अगर देखा जाए तो हम ये आसानी से बोल सकते हैं कि आज इस मूवी ने वर्ल्ड वाइड 500 करोड़ का कलेक्शन क्रॉस कर दिया है। 300 करोड़ में बनी ये मूवी सिर्फ चार दिन में ब्लॉकबस्टर साबित हुआ है। The king is truly back. तो अगर आप लोगों ने अभी जवान नहीं देखी तो जल्दी से अपनी नियरेस्ट मूवी थिएटर में ये मूवी देखिए। ऐसी मास मूवी बहुत कम ही बनती है हिंदी में, और अगर आप SRK के फैन हैं या उनको पसंद करते हैं तो this film is a must watch. वैसे बुक माई शो में टिकट्स उतने आसानी से मिल नहीं रहे हैं, तो थोड़ा एडवांस में बुक कीजिएगा। इसी के साथ ये वीडियो मैं ख़त्म करता हूँ। भाई और बहनों, ऐसे और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, जय जवान, जय किसान।